पक्षी और किलहरी भी बेकर हो जाएंगे प्लीज हमारे घर को उन्हें मत चीनो अरे सुनो सुनो अगर तुम मेरे पेर को नहीं काटोगे न तो मैं तुम्हारी अगली तीन इक्षाएं पूरी कर दूँगी क्या? सच वे? हाँ, अगर तुम मेरे घर मेरे पेर को छोड़ दोगे न तो मैं तुम्हारी अगली तीन इक्षाएं पूरी करूँगी ये एक परी का वादा है लकड हारा बहुत खुश हो गया अब वो बिना कोई काम किये ही अमीर हो सकता था उसने परी की बार जटपट मान दीक चलो ठीक है अब तुम इतना जोड़ देके कहती हो तो मैं पेर नहीं काटूगा तुम बहुत आया लुओ लेकिन मेरी सच में तीन इक्षाएं पूरी होगी न हाँ, हाँ, बिको एबरा कदैबरा चू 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 तुम्हारी अग्मी तीन इक्षाएं पूरी करू, रू, रू लकड हारा ये कमाल की बात अपनी पत्नी को बताने के लिए भागा लेकिन पुषपा, पुषपा जब वो घर पहुँचा तुम कहा हो पुषपा तो वो वहाँ थी ही नहीं पुषपा ओ, मुझे बहुत भूक लगी है काश मेरे पास खाने के लिए एक केला होता ओ, केला अरे, बड़ी जल्दी घर आ गए, क्या हुआ और ये केला कहां से मिला अरे, तुम ऐसे मुस्कुरा क्यू रहो अरे, पुषपा, इतने सारे सवाल पूछना बद करो और सुनो, आज क्या हुआ और लकड हारे ने उसे परी और तीन इक्षाओं के बारे में पूरी कहानी सुनाई लेकिन ये सुनकर उसकी पत्नी को गुसा अगया अरे, तुम कुछ भी कुछ भी मांग सकते थे और तुमने एक केला मांगकर अपनी पहली इच्छा गवा दी अरे, ये मेले क्या किया तुम तो इतने मूर्खो, इतने मूर्खो कि तुम्हारी अगली इच्छा ये होगी कि ये बेकार सा केला तुम्हारे मुझ पर छिपक जाए पृष्पाया, गुसे से में कुछ भी कह रही हो ऐसा कैसी हो सकता है जैसे ही लकड हारे ने ये कहा केला सच मुझ उसके मुझ पे चिपक गया अरे ये केला तो सच मुझ चिपक गया ये लिकले ले रहा पुश्पा कुछ करो अरे अरे ये क्या किया तुमने तुमने अपनी दूसरी इच्छा में बेकार कर दी यार मैं तो सिर्फ गुस्से में गा रही थी अच्छा ही तर आओ अरे नहीं हो रहा अरे अरे अच्छा अच्छा सुनो सुनो अब एक आखरी इच्छा ही बाकी है बस तुम अपने और मेरे लिए खूप सारी दौलत मांग लो ठीक है क्या अब इन मलके में क्या जीवल पर मूँ पे केला चिपकायर घूपूगा लोग क्या कहें थोड़े दिलु बाद ये केला सड़ जाएगा फिर क्या होगा मेरी इच्छा है कि मेरे मूँ पर लगा ये केला तुरंत गायब हो जाए केला गाया तो गड़ा और लकड़ारे को अपनी नाक वापस मिल गई उसने राहत की सास ले लेकिन अरे पागल मैं तुम्हें छोड़ी दिनाई आरे सुलो तो पुषपा पुषपा तुमने सब भी का कर दिया वे लड़े जगड़े रोए और बहुत पच्टाएं क्योंकि उन्होंने एक सुनहरा अवसर खो दिया था किस्मत में उनके दरवाजे पे दस्तक दी थी लेकिन वो इसका फायदा उठाने में नाकामियाब रहे क्यों कि वे कुछ करने या कहने से पहले सोचते ही नहीं थे जल्दी जल्दी में उन्होंने सब कुछ खराब कर दिया वो कहते है ना जटपट की घानी आधा तेल आधा पानी तो बताओ ये कहानी कैसी लगी तुम्हें बहुत अच्छी लगी नानी अब मैं कभी भी जल्दी बाजी नहीं करूंगी परिकवादा हाँ बहुत बढ़िया तेहे अगली बार किसी और कहानी के साथ तब तक के लिए अलविदा अपना ध्यान रखना और हर काम को उसका सही समय देना चम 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 चुपन चुपाई देखो देखो नानी आई साथ में लाई पपेट के लोने हर दिन नई कहानी लाई चम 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 तो क्यासी परो ने? मैंने सिखा कि लिए सुझे सब्जे हाई कि भी करना जाई है वर्णा परिणा अच्छा नहीं को का हाँ मैं को चाही अच्छा मैं सेतीज मुचो माम लुचो लुचो का मैं भी लुचो लुचो लो जिसी मेर निवी खाया है मैं यही नहीं के तो नहीं कहा देखो जूट मतालो मुझे स्था पता है अच्छा तुम के सौई पूरा सा खाली है बज्ण तुम नहीं जूट कहा यह गवार अब तो तुम जूट में को जूट मताई अब तो फिर से तारा कुछ लाना पड़ेगा यह गवारा पहनती पूरे बागी फ्रॉक ताकी मच्छर काटे नहीं अपपा पहनती फुल्शाट और पैंट ताकी मच्छर काटे नहीं कहां काटो कैसे फैलाऊं बीमारे तारा अपपा ने की है पूरी तयारे आइडिया आउंगी मैं रात को तब ये नहीं बचा पाएंगे अपने आपको तारा लगा दिरोज मच्छर दानी ताकि मच्छर काटे नहीं मेरी तारा सो रही है उससे मच्छर काटे नहीं कहां से घुसो कैसे फैलाओं बिमारी तारा अपने के है पूरी तयारी चुप चाते हूँ बाहर सुबा का टूंगे जीवर के तारा लगा दिरोज में जाली ताकि मच्छर अंदर आए नहीं बहुत अच्छे तारा कैसे जाँ अंदर कैसे बैलाओं बिमारी तारा अपने के है पूरी तैयारी हाँ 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 पूरे कपड पहन के रोज मच्छर दानी लगा के और जाली बंद करके तारा है तैयार करेगी ठिशुम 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 मच्छरों पेवार कोई बात नहीं कोई बात नहीं अब मैं जाँगी उनके पास तो नहीं है तारा की तरह तैयार हाँ तीम तारा मच्छर आ रहे हैं क्या तुम सब हो तैयार तीम तारा है तैयार अब मैं कैसे करूँगे सब को भी मार तारा मैं तुझे चुरगी अगली बार हम सीखेंगे कि क्या करना है अगर आ जाए बुखार तब तक रहो तारा की तरह तैयार बाइ बाइ